Hey guys, what's up, good morning everyone. तो कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to your own channel Deepak Yadav IAS Academy. Welcome to the daily Hindu news and editorial analysis of fourteen of September 2020। तो गाइस आज है तारीख 14 सितंबर 2020 और है मंडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे from the view point of UPSC and other various competitive exams. तो गाइस डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले, जैसे मैं आपको हर रोज़ कहता हूं, अगर आपको लेक्चर की पीडीएफ चाहिए और ये द हिंदू हाईलाइटेड न्यूज़पेपर चाहिए, यानी कि the Hindu as it is आपको न्यूज़पेपर चाहिए, तो आपको करना क्या है, डाउनलोड करना है टेलीग्राम। टेलीग्राम डाउनलोड करने के बाद सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav IAS Academy. ठीक है, सर्च बॉक्स में टाइप करके आपको ये चैनल दिख रहा होगा, ये चैनल मिल जाएगा, जाकर क्लिक करना और ज्वाइन का ऑप्शन आ रहा होगा, ज्वाइन कर लेना। नहीं मिलता है कोई बात नहीं, जो चैनल का लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, डिस्क्रिप्शन में से जाकर भी आप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और क्योंकि यहाँ पर आपको डेली बेसिस पे जो है नोट्स वगैरह प्रोवाइड कर दिए जाते हैं in the form of a digital notes. जैसे कि आज हमारे न्यूज़पेपर में डब्ल्यू एच ओ के बारे में बताया गया है और उसके बाद आई सी एम आर के बारे में बताया गया है, फिर उसके बाद हमारी और भी कुछ चीज़ें कॉन्ट्रासेप्शंस और ये सारी चीज़ें, तो आपको इन सारे आर्टिकल्स का बैकग्राउंड एनालिसिस और उसके बाद कॉन्टेक्स्ट, टर्म्स, फैक्ट्स, ये सारी चीज़ें आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दी जाती है ताकि आप ईजिली जो है Currentaffairs को स्टैटिक पोर्शन से लिंक कर सको। ओके, तो गाइस आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लेना, नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि आपके पास डेली द हिंदू Analysis का नोटिफिकेशन आ जाए, क्योंकि यहाँ पर हम लोग डेली जो है द हिंदू Analysis को अपलोड करते हैं चैनल पर। तो guys don't forget to subscribe the channel. आते हैं पेज नंबर वन के ऊपर, देखेंगे कौन कौन से आर्टिकल्स हैं जो कि हमें कवर करने हैं। सबसे पहला आर्टिकल है हमारा ये वाला। इस आर्टिकल में क्या बात हो रही है, फिर से ये इंडिया चाइना से रिलेटेड आर्टिकल है। आपको पता होगा पिछले कुछ महीने से इंडिया चाइना से ही रिलेटेड ही आर्टिकल्स जो हैं न्यूज़पेपर में डेली बेसिस पे आते हैं। ओके, तो यहाँ पे बात क्या हो रही है स्टेटस को को लेकर। Status quo on LAC after Jaishankar Wang meet. अब यहाँ पर बात करी जा रही है कि जो इंडिया चाइना है उसके बीच पे जो बॉर्डर पे अभी डिस्प्यूट चला, आपको पता होगा बॉर्डर पे कितना ज़्यादा डिस्प्यूट चला। फिर उसके बाद अब मीटिंग भी करी हुई, मीटिंग हुई मॉस्को में, हमने अभी कवर किया था परसों, मॉस्को में मीटिंग हुई, वहाँ पे हमने फाइव कॉन्सेंसस मीटिंग करी। उसके बाद क्या हुआ, हम लोग काम क्या कर रहे हैं कि स्टेटस को जो है उसको मेंटेन कर सकें। अब आप कहोगे स्टेटस को, को क्या होता है। स्टेटस को मान लो कि जैसे कि आज की सिचुएशन चल रही है इंडिया चाइना के बीच में बॉर्डर डिस्प्यूट, तो इस सिचुएशन को, करंट सिचुएशन को रिस्ट्रक्चर करना और जैसे पहले रिलेशन थे वापस वैसे कर देना, this is called status quo. यानी कि आज की सिचुएशन को रिस्ट्रक्चर करने के बाद जैसी पहले की सिचुएशन थी उसमें कन्वर्ट करना। ओके, तो स्टेटस को को रिकवर करने की बात करी जा रही है। और ब-, आपने देखा अभी मीटिंग हुई काफ़ी सारी और काफ़ी सारी मीटिंग होने वाली है। क्यों हो रही हैं ये? क्योंकि यहाँ पर हम लगातार जो है इंडिया चाइना के बीच में डिस्प्यूट देख रहे हैं, इंडिया चाइना के बीच में यहाँ पे लड़ाइयाँ देख रहे हैं हम लोग बॉर्डर पर। उसके बाद हम लोगों ने थर्टीएथ ऑफ अगस्त को भी देखा कि यहाँ पे गोलियाँ वगैरह चली, आपको याद होगा अभी थर्टीएथ ऑफ अगस्त को हमने देखा फायरिंग हुई एल ए सी पर, जिस जो कि जो कि यहाँ पर बताया गया कि 1975 में ऐसी फायरिंग हुई थी, 1975 के बाद यहाँ पर ऐसा कुछ देखने को मिला है। ओके, उसके बाद आप देखोगे कि मीटिंग्स तो काफ़ी सारी हो रही हैं, लगातार हो रही हैं, और कुछ मीटिंग्स जो है आने वाली हैं। कुछ मीटिंग्स और भी होंगी, जैसे कि आप देखोगे कमांडर लेवल टॉक्स होने वाली है, highest level of military level dialogue, ये सारी जो है मीटिंग्स अभी यहाँ पर डिसाइड करेंगे कि यहाँ पर कब कब करवाई जाएगी। ओके, तो अब गाइस यहाँ पर ये आर्टिकल हमने कवर किया है। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट आर्टिकल पे, ये वाला आर्टिकल देखते हैं, पेज नंबर वन पर ही है। इस आर्टिकल में क्या बात हो रही है मानसून सेशन को लेकर। आपको भी पता होगा अभी काफ़ी टाइम पहले से बात चल रही थी कि मानसून सेशन स्टार्ट होने वाला है और मानसून सेशन में हमने अब की बार क्वेश्चन आवर, ज़ीरो आवर नहीं रखा है। काफ़ी टाइम पहले से आप कवर कर रहे हो, दो हफ्ते से कवर कर रहे हो ये न्यूज़, है ना। तो वही आर्टिकल है कि जो मानसून सेशन है वो मंडे से स्टार्ट हो चुका है, ठीक है, यानी कि आज से अब स्टार्ट हो जाएगा मानसून सेशन। उसके बाद यहाँ पर 18 डे सेशन रखा गया, 18 दिन के सेशन रखे गए हैं जिसमें काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस करी जाएंगी, जैसे कि इंडिया चाइना का बॉर्डर इशू, पेंडेमिक यानी कि कोविड नाइन्टीन को लेकर जो कोविड नाइन्टीन से प्रॉब्लम्स हो रही हैं उसको इशू, उस, उसको डिस्कस करा जाएगा। और उसके बाद जो दिल्ली में काफ़ी सारे राइट्स चल रहे हैं, ठीक है, काफ़ी सारे दंगे चल रहे हैं, उनको लेकर यहाँ पे बात करी जाएगी हमारे मानसून सेशन में। और एक चीज़ और याद रखो, मानसून सेशन में यहाँ पर क्या हुआ है अब की बार, अब की बार मानसून सेशन की सिटिंग में हमारे पास जीरो आवर नहीं है। आपको पता होगा जीरो आवर को हटा दिया गया है अब की बार। उसके बाद क्यों हटाया गया है, कोविड नाइन्टीन को देखते हुए कि अगर कोविड कोरोना वायरस चल रहा है, इस वजह से जो है सेफ्टी के वजह से जीरो आवर को हटा दिया है। तो अब हम लोग जानेंगे जीरो आवर क्या होता है। उसके बाद यहाँ पर एक और, अ, जो है जीरो आवर नहीं, क्वेश्चन आवर को हटाया, सॉरी क्वेश्चन आवर को हटा दिया गया और जीरो आवर को जो है वो कम कर दिया गया है, उसका टाइम पीरियड जो है वो रिड्यूस कर दिया गया है, ठीक है। तो हम लोग बात कर लेते हैं क्वेश्चन आवर और जीरो आवर होते क्या हैं, जिनको अभी यहाँ पर इतना बड़ा डिसीजन लिया कि इनको अभी यहाँ पर रोक दिया गया है। तो चलो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि यही चीज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, तो बात करें हम लोग क्वेश्चन आवर और जीरो आवर की, ये इंडियन पॉलिटी में आएंगे, जनरल स्टडीज़ पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि रिसेंटली क्या हुआ, सेंट्रल गवर्नमेंट ने सस्पेंड कर दिया कि किसे, क्वेश्चन आवर को, और जीरो आवर को जो टाइम पीरियड है उसको भी कम कर दिया गया। उसके बाद देखें तो पहले क्वेश्चन आवर क्या होता है। अब देखो क्वेश्चन आवर की डेफिनेशन क्या होती है, first hour of every parliamentary sitting, यानी कि मान लो आज पार्लियामेंट की मीटिंग है, आप हम लोग जो हैं, हम लोग मेंबर हैं पार्लियामेंट के, हम लोग सब जाएंगे पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट में बैठेंगे। अब बैठते ही मान लो चलो हम लोग दस बजे बैठे, बैठते ही दस से जो ग्यारह बजे का ये पहला घंटा होगा, दस बजे बैठे हम लोग सब लोग, दस से ग्यारह जो ये पहला घंटा होगा, फर्स्ट आवर, पहला घंटा जो होगा, इसे हम लोग कहते हैं क्वेश्चन आवर, ठीक है। First hour of every parliamentary sitting, उसे हम लोग कहते हैं क्वेश्चन आवर, और ये स्टार्ट होता है इले-, ग्यारह बजे से बारह बजे तक। ओके, ग्यारह बजे से बारह बजे तक ये स्टार्ट होता है, ग्यारह बजे से बारह बजे तक चलता है। उसके बाद नाम से ही समझ में आ रहा होगा ये क्वेश्चन आवर है। तो इसमें क्या होता है कि जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट है उनसे क्वेश्चंस वगैरह पूछे जाते हैं और मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट इन सब क्वेश्चंस के आंसर देते हैं। अब एक क्वेश्चन और उठता है यहाँ पर कि ये जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तीन टाइप्स के क्वेश्चन होते हैं। सबसे पहला होता है स्टेयर्ड क्वेश्चन। स्टेयर्ड क्वेश्चन मतलब होता है जिसका ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है जो कि जो मेंबर है जिससे कोई जिससे क्वेश्चन पूछा जाता है वो ओरली जवाब दे देता है, ठीक है। मान लो कि यहाँ पर स्टेट क्वेश्चन का मतलब यह है, एक पर्सन यह है, एक पर्सन यह है, इसने क्वेश्चन पूछा इसका, ये ओरली जवाब दे देगा, ऐसे ही मुंह बोला जवाब दे देगा। एक होता है अनस्टेयर्ड क्वेश्चन। अनस्टेयर्ड क्वेश्चन में क्या होता है कि इसने फिर से क्वेश्चन पूछा तो इसको क्या करना है, अब लिख के देना है, रिटन आंसर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे अपना जवाब जो है वो लिख कर देगा। उसके बाद एक आता है हमारा short notice question. Short notice question में क्या होता है, फिर से ये पूछेगा क्वेश्चन, तो ये दूसरा वाला बंदा क्या करेगा, मतलब कि दस दिन के अंदर अंदर जो है उसको आंसर देना पड़ता है, इसे हम लोग कहते हैं शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन, ठीक है। तो क्वेश्चन आवर से रिलेटेड सारी बातें हमने कवर करी। अब बात करें जीरो आवर की, तो जीरो आवर को याद रखना ये एक इंडिया का खुद का पार्लियामेंट्री इनोवेशन है, ठीक है। यानी कि इंडिया ने ये खुद अपनी तरफ से जो है जीरो आवर को इनोवेट किया है, लाया गया है पार्लियामेंट में। क्योंकि आपको याद हो, अगर आपने इंडियन पॉलिटी पढ़ी है, पॉलिटी आप, आपको इंटरेस्ट है तो आपको पता होगा कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है हमने काफ़ी हद तक जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया हुआ है। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 एक्ट किसने बनाया था, ब्रिटिशर्स ने हमारे लिए कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था, है ना। वहाँ से हमने 55% तक यहाँ पे लिया हुआ है, अपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कॉपी कर रखा है, है ना। और उसके बाद हमने कुछ थोड़ी बहुत चीज़ें चेंजेस कर रखे हैं, उसमें से हमारा जो ज़ीरो आवर है, ज़ीरो आवर एक हमारा एक नया इनोवेशन है, ठीक है। हमने खुद अपने आप ज़ीरो आवर को बनाया है। और एक चीज़ हम लोग यहाँ पे पढ़ लें तो ज़ीरो आवर का जो टाइम होता है, यानी कि ज़ीरो आवर जो है exactly after the question hour को इम्प्लीमेंट करा जाता है, यानी कि क्वेश्चन आवर का टाइम पीरियड 11 से 12 बजे तक का है, है ना। और तुरंत ही 12 बजे से 1 बजे तक का हमारा जीरो आवर होता है। अब तो क्वेश्चन आवर को हटा दिया गया है, डायरेक्ट अब जीरो आवर कराया, जीरो आवर कंडक्ट कराया जाएगा। ओके, तो गाइज ये यहाँ पर ये आर्टिकल इस चीज़ के बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ हमने कवर कर ली है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, पेज नंबर टू के ऊपर आते हैं। पेज नंबर टू पर हमारे लिए कोई आर्टिकल नहीं है। पेज नंबर थ्री के ऊपर आते हैं, इस पर भी हमारे लिए कोई आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है। पेज नंबर फोर पर भी नहीं है। गाइज आगे के लिए मैंने आपके लिए क्वेश्चन रखा है, तो उस क्वेश्चन को पहले देख लेना, फिर उसके बाद जो है comment करना उसके बारे में। ओके, नाउ आते हैं हम लोग एडिटोरियल के ऊपर। एडिटोरियल होता है यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट। और सबसे पहले हम लोग एक नज़र मार लेते हैं, ये एडिटोरियल फिर से इंडिया चाइना के बारे में। और ये एडिटोरियल किस चीज़ के बारे में, यानी कि जो एग्रीमेंट्स वगैरह इंडिया और चाइना के बीच में शुरुआत से लेके फर्स्ट एग्रीमेंट हुआ है और फर्स्ट एग्रीमेंट के बाद यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें हुई हैं और क्या गलती हुई है जिसकी वजह से जो है इंडिया और चाइना के बीच में ऐसे रिलेशन बनकर आए हैं, ऐसे डिस्प्यूट चल रहे हैं, ठीक है, क्या गलतियाँ हुई हैं, इन सब चीज़ों को हम इस आर्टिकल में डिस्कस करेंगे। ओके, फिर उसके बाद देखोगे ये वाला आर्टिकल, इस वाले आर्टिकल में कोरोना वायरस से रिलेटेड बातें करी गई हैं। जो प्रेग्नेंट वीमेन है उनके ऊपर काफ़ी बुरा असर पड़ता है इस कोरोना वायरस का, तो हम लोग को क्या सॉल्यूशन है इसका, आईसीएमआर जो है Indian Council of Medical Research और डब्ल्यू एच ओ ने क्या सॉल्यूशन दिया है, क्या गाइडलाइंस दी हैं, उनको पढ़ेंगे हम लोग। ओके, उसके बाद इस इस पेज पे हम लोग इस वाले आर्टिकल को कवर करेंगे। ये वाला आर्टिकल है कैंसर, इंडिया में जो है कैंसर वो काफ़ी बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और आने वाले टाइम में और भी ज़्यादा बढ़ता हुआ नज़र आने वाला है, ऐसी कुछ रिपोर्ट्स ने हमारा बताया हुआ है। ठीक है, तो उसको हम लोग कैसे रिड्यूस करें उसके लिए यहाँ पर बात करी गई है, तो उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, तो चलो सबसे पहले हम लोग इस वाले आर्टिकल को देख लेते हैं, L A C talks. L A C talks from peace to conflict prevention, यानी कि एल ए सी की बात करें तो शुरुआती यानी कि इंडिया चाइना के बीच में जो है शुरुआत से हम लोग पढ़ेंगे रिलेशंस। देखो एग्रीमेंट्स काफ़ी सारे हुए, एग्रीमेंट्स ओवर द ईयर्स, यानी अभी तक शुरुआत से लेके एग्रीमेंट के ऊपर एग्रीमेंट हुए इंडिया चाइना के बीच में कि अब यहाँ पर ये वाला एग्रीमेंट हुआ, यहाँ पे इंडिया जो है इसमें इस चीज़ में टांग नहीं अड़ाएगा, ठीक है, फिर ये एग्रीमेंट हो गया, यहाँ पर चाइना टांग नहीं अड़ाएगा। तो देखो सबसे पहले याद रखना है आपको फर्स्ट फर्स्ट एग्रीमेंट हमेशा याद रखना, ठीक है। फर्स्ट एग्रीमेंट साइन करा गया बिटवीन इंडिया एंड चाइना के बीच में 1993 में, उन्नीस सौ तिरानवे में पहला एग्रीमेंट साइन करा गया, ठीक है, जिसमें क्या हो गया, India should not have accepted the term LAC, यानी कि इंडिया ने क्या करा था, इंडिया को एलएसी का टर्म यहाँ पे फर्स्ट एग्रीमेंट में एलएसी का टर्म लाया गया था, यानी कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को लाया गया, इंट्रोड्यूस करा गया। तो यहाँ पे बोला गया पहली गलती इंडिया से ये हुई कि इंडिया को जो ये टर्म है उसको ये एक्सेप्ट ही नहीं करना चाहिए था, ना ये एलएसी होता ना ये बवाल होता, डायरेक्ट बॉर्डर्स होते और बॉर्डर्स के बाद यहाँ पर क्या होता, अब इंडिया चाइना अपने एरिया में रहता है, इंडिया अपने एरिया में रहता। लेकिन ये एलएसी का सिस्टम जब से आया तब से यहाँ पर ये डिस्प्यूट देखने को मिल रहा है और इंडिया, इंडिया ने गलती करी शुरू से, इंडिया को ये एलएसी का सिस्टम ही एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए था। उसके बाद 1962 में वॉर हुई इंडिया चाइना के बीच में, फिर उसके बाद वॉर होने के बाद चीज़ें बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा जो है बिगड़ चुकी थी। फिर उसके बाद हमारे जो है राजीव गांधी जी की सरकार आई, उनकी गवर्नमेंट आई, तो उन्होंने कोशिश करा इन दोनों के रिलेशंस को मेंटेन करने की वापस से। फिर 1988 में आप देखोगे इन्हों ये गए चाइना, ये राजीव गांधी जी गए चाइना, ठीक है, चाइना विजिट पर गए और इन्होंने कोशिश करी कि जो कॉन्फिडेंस है वो वापस से बिल्ड हो जाए, यानी कि जो दोनों के रिलेशन है इंडिया चाइना के वापस अच्छी तरीके से मेंटेन हो जाए, क्योंकि वो अभी वॉर में जो है 1962 में वॉर हुई तो वहाँ पे रिलेशंस जो है वो ख़राब हो चुके हैं, तो रिलेशंस को मेंटेन करने के लिए वो गए वापस चाइना। उसके बाद 1993 में एक फिर से एक और एग्रीमेंट हुआ जिसने जो एलएसी का कॉन्सेप्ट था उसको अब लीगलाइज कर दिया। भाई वो अब कानूनी तौर पे लीगल हो चुका है 1993 में, यानी कि अब आपको ये एलएसी के बारे में चीज़ें एक्सेप्ट करनी पड़ेंगी। अब जो ये एग्रीमेंट है इसने बोल दिया, एक्सक्यूट करा use of force to settle boundary issues, यानी कि एलएसी का कॉन्सेप्ट तो आ गया लेकिन बाउंड्री इश्यूज वगैरह ऐसे ही चलते हो गए, ठीक है। अब क्या हो गया, बाउंड्री इश्यूज को और ज़्यादा बढ़ोतरी मिल गई क्योंकि एलएसी का टर्म आ गया, अब एलएसी इंप्लीमेंट भी हो गया, एलएसी लीगलाइज भी हो गया। तो अब यहाँ पर क्या हुआ, चाइना की तरफ से क्या हो गया, बाउंड्री इश्यूज जो है वो बढ़ चुके हैं। उसके बाद देखोगे Confidence building measures, restricted military exercises, ये सारी चीज़ें बताई गई। एलएसी के वहाँ पर मतलब एलएसी जो हमारा लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है उसके क्लोज, उसके आसपास ये सारी चीज़ें देखी जा रही थी, ठीक है। मिलिट्री एक्सरसाइज वगैरह, बाउंड्री इश्यूज वगैरह देखने को हमें मिलने स्टार्ट हो गए। अब क्योंकि ये सारी सिचुएशन स्टार्ट किससे हुई है, एलएसी से हुई है। फिर उसके बाद this was followed by the 1996। अब 1996 में फिर से एक एग्रीमेंट हुआ, मैंने बता रहा हूँ ना एग्रीमेंट के ऊपर एग्रीमेंट होता जा रहा है। 1996 में फिर से एक एग्रीमेंट हुआ between the government of the Republic of India and between the government of the People Republic of China, यानी कि इंडिया चाइना के बीच में फिर से एक एग्रीमेंट हुआ। अब इस एग्रीमेंट में क्या बोला गया कि भैया एलएसी तो हम लोगों ने बना लिया, एलएसी इंडिया ने टर्म भी एक्सेप्ट कर लिया, बट अब आपको करना क्या है कि जो मेजर यहाँ पे आर्मामेंट्स हैं, टैंक्स वगैरह हैं, इन सबको आपको क्या करना है, लिमिट करना है, ठीक है। जो मिलिट्री है, मिलिट्री वगैरह आप खूब तेज़ी से फैलाते जा रहे हो एलएसी पे, क्योंकि चाइना क्या कर रहा था, मिलिट्री मैन्स, टैंक्स, आर्मीज वगैरह बहुत तेज़ी से जो है अपने एलएसी, अपने साइड पे, बॉर्डर की साइड पर फैला रहा था, डिप्लॉय कर रहा था। तो इसको बोला गया, जो ये हमारा लास्ट एग्रीमेंट हुआ, इसमें देखोगे ये हमने अभी कवर किया था, जो 1996 का जो एग्रीमेंट हुआ, इसमें बोला गया कि भैया इन सब चीज़ों को लिमिट करो, ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा होती जा रही हैं। तो आप देखोगे फिर उसके बाद क्या बोला गया कि बोला गया था कि भैया मिलिट्री एक्सरसाइज जो है वो कम रहेगी, यानी कि जो मिलिट्री फोर्सेस लोग बढ़ा रहे हैं अपने, जो चाइना अपना मिलिट्री फोर्सेस बढ़ा रहा है, टैंक्स वगैरह बढ़ा रहा है, तो उसको कम करो, लिमिट करो। लेकिन अभी यहाँ पर ऐसा हम लोगों को कुछ देखने को नहीं मिला। क्यों नहीं देखने को मिला? क्योंकि जितने भी एग्रीमेंट्स हुए वो अनइम्प्लीमेंटेड एस्पेक्ट थे, जितने भी एग्रीमेंट हुए वो इम्प्लीमेंट ही नहीं हुए। भाई एग्रीमेंट तो कर लिए, कुछ तो इम्प्लीमेंट करते, कुछ लागू ही नहीं कर पाया चाइना। इंडिया भी पता नहीं यहाँ पे बताया नहीं बताया, लेकिन इंडिया चाइना जो है इन चीज़ों को लागू ही नहीं कर पाए। उसके बाद देखोगे जो एग्रीमेंट करा था किस चीज़ के ऊपर, एक एग्रीमेंट करा था हमने, जो मिलिट्री फोर्सेस हैं उनको हम रिड्यूस करेंगे एलएसी पर, जो बॉर्डर है वहाँ पर हम लोग मिलिट्री, मिलिट्री को नहीं रखेंगे, ठीक है, ऐसा भी एक एग्रीमेंट हुआ था, लेकिन वो भी हम लोगों ने सीरियसली इंप्लीमेंट नहीं करा। सीरियसली हमने किसी चीज़ को इम्प्लीमेंट नहीं करा। दैट इज़ वाई आज के टाइम पर इंडिया चाइना के बीच में जो डिस्प्यूट चल रहा है, वो ही उसके पीछे जो एक मेन रीज़न है वो है unimplementation of the previous agreements. जितने भी एग्रीमेंट हुए उनको हमने जो है इम्प्लीमेंट ही नहीं कर पाए। ओके, तो उसकी वजह से जो है आज हमें सिचुएशन देखने को मिल रही है। अगर हम शुरू से इंप्लीमेंट करते एलएसी पर जो मिलिट्री जो मैन्स है उनको कम कर दो, मिलिट्री को कम कर दो, टैंक्स को कम कर दो, हर चीज़ को कम कर दो, तो डिस्प्यूट तो होगा ही नहीं। अगर आप खुद सोचो चाइना के मतलब एलएसी पर, चाइना की बॉर्डर की साइड पर अगर कोई यहाँ पे मिलिट्री वगैरह नहीं होगी, ठीक है, ये सारी चीज़ें रिड्यूस रहेंगी, तो वो कहाँ से आएगा, इंडिया की बॉर्डर में कहाँ से घुस कर आएंगे, ठीक है। तो एक यहाँ पर ये बहुत बड़ी चीज़ हो जाती है कि हम लोगों ने चीज़ों को इम्प्लीमेंट नहीं करा, इम्प्लीमेंट करते तो फिर ये सॉल्यूशन वो ये आज प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती, ठीक है। अब क्या हुआ, हमने चीज़ों को इम्प्लीमेंट तो करी नहीं, यहाँ तक बोला इम्प्लीमेंट नहीं करी। अब इम्प्लीमेंट ना करने की व-, जो वजह से क्या हुआ, जो चाइना है सबसे पहली बार घुसकर आया देपसांग में।
देपसांग में अरुणाचल प्रदेश में यहाँ पे घुसकर आया 2013 में, यानी कि बॉर्डर में घुसना स्टार्ट करा सबसे पहली बार। फिर उसके बाद 2014 में फिर से उसने एक अटैम्प्ट मारा। उसके बाद देखोगे फिर से उसका काम तो वो होता ही है। फिर वो 2014 में देपसांग, चुमार, यहाँ सब जगहों में उसने घुसने की कोशिश करी। तो आज के टाइम पे देखोगे कितना ज़्यादा इसकी जो हरकतें वो बढ़ चुकी हैं और अभी भी हमने ये सिचुएशन देखने को मिली है, ठीक है। तो फिर यहाँ पे ये सारी चीज़ें देखने को मिली हम लोगों को, हमने सारी चीज़ें कवर करी। अब बात क्या हो रही है कि जो ये reality is reflected in the five point consensus, यानी कि इन सब चीज़ों को हमें जल्द से जल्द क्या करना पड़ेगा, मेंटेन करना पड़ेगा, जिस वजह से अभी हमारी एक मीटिंग भी हुई थी, फाइव कॉन्सेंसस मीटिंग हुई थी, जिसमें काम था हमारा पीस और ट्रैंक्विलिटी को मेंटेन करना, और एक बहुत अच्छा स्टेप है, और भी हम लोगों को आगे स्टेप उठाने पड़ेंगे ताकि हम लोग इनके बीच में जो है डिस्प्यूट को प्रिवेंट कर सकें। ओके, ये आर्टिकल था। अब इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आप नोट डाउन करके रख लेना, क्योंकि न्यूज़पेपर है वो आपके पास टेलीग्राम पर आ जाएगा। जैसे ये एग्रीमेंट्स हैं, एग्रीमेंट्स को नोट डाउन करके रख लेना, एग्रीमेंट्स इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद जो है ये मतलब क्या सिचुएशन थी, मतलब किस वजह से जो है ये डिस्प्यूट्स हो रहे हैं, क्यों डिस्प्यूट हो रहे हैं, क्योंकि ये बस साफ साफ याद रखना एग्रीमेंट्स, उसके बाद ये एग्रीमेंट्स का अनइम्प्लीमेंटेशन, यानी कि इंप्लीमेंट हुए ही नहीं एग्रीमेंट्स, दैट इज वाई हम लोग को ये डिस्प्यूट्स देखने को मिल रहे हैं। ओके, उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल पे आते हैं हम लोग, ये वाला आर्टिकल पे, इसको भी कवर करते हैं। ये कोरोना वायरस फियर्स के बारे में बात हो रही है, परसेप्शन एडवाइस। इस, इस आर्टिकल में बात हो रही है प्रेग्नेंट वीमेन की। टारगेट करा गया है कि जो प्रेग्नेंट वीमेन है उन्हें सबसे ज़्यादा खतरा है इस वायरस से। ओके, डब्ल्यू एच ओ ने, आई सी एम आर ने, ठीक है, अब यहाँ पर दो टर्म आ रही है, डब्ल्यू एच ओ और आई सी एम आर। चलो इसको कवर कर लेते हैं पहले, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और Indian Council of Medical Research. तो हम लोग इसको पहले कवर कर लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कवर करें तो एक स्पेशलाइज एजेंसी है, United Nation responsible for international public health. World Health Organization पूरे के पूरे दुनिया की पब्लिक हेल्थ को मेंटेन करने के लिए यहाँ पर काम करती है। और मेन चीज़ याद रखना, इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है, जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। ओके, आईसीएमआर की बात करें, Indian Council of Medical Research, तो ये एक अपेक्स बॉडी है इंडियन फॉर्मुलेशंस में, यानी कि पूरे इंडिया में एक सबसे ऊपरी ऊपर वाली एक सुप्रीम बॉडी मानी जाती है। ओके, जो कि रिसर्चेस वगैरह काफ़ी ज़्यादा करती है। ओके, उसके बाद देखोगे ये कोई भी बॉडी को चलाने के लिए कुछ ना तो कुछ तो पैसा चाहिए होता है, तो आईसीएमआर को रन करने के लिए पैसा देती है government of India through department of health research, ministry of health and family welfare के थ्रू इसको पैसा दिया जाता है, जिसकी वजह से जो हमारा बॉडी है वो रन करती है। अब अब हमने कवर कर लिया, ये दोनों इंपॉर्टेंट है हमारे यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब बात क्या हो रही है कि जो प्रेग्नेंट वीमेन है उन्हें काफ़ी ज़्यादा खतरा है वायरस से। सार्स वायरस, कोविड नाइन्टीन, ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है प्रॉब्लम बन जाता है प्रेग्नेंट वुमेन के लिए, क्योंकि ये डायरेक्ट अटैक करता है फोइटस को। फोइटस जहाँ पे जो है प्रेगनेंसी के टाइम पे बच्चा प्रेजेंट होता है, ठीक है, उसे फोइटस को काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से अटैक करता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि जो बच्चा है बच्चे में भी इन्फेक्शन देखने को मिल जाता है। जैसे ही वो बॉर्न यानी कि जन्म लेता है उसमें इन्फेक्शन देखने को मिल जाता है।
और थोड़ा बहुत माइल्ड सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, बहुत थोड़ा सा इन्फेक्शन देखने को मिलता है, लेकिन उस इन्फेक्शन की वजह से जो बच्चे का न्यूरोलॉजिकल ग्रोथ है, यानी कि जो दिमाग का विकास है, वो बहुत कम हो जाता है, बच्चा मेंटली अच्छी तरीके से प्रिपेयर नहीं हो पाता है। उसके बाद आईसीएमआर ने इंश्योर करा कि भाई यहाँ पर क्या करें कि अगर यहाँ पर ऐसा कुछ देखने को मिल रहा है, प्रेगनेंसी अगर फिर भी देखने को मिल रही है ज़्यादा, तो क्या करा जाए, ट्रांसप्लांट प्लेसेंटा ट्रांसमिशन रखा जाए, यानी कि जो भी हमारा पास ये आ, क्या कर सकें, जो न्यू बॉर्न बेबी है उसको हम लोग बचा सकें, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर अगर उसमें इन्फेक्शन होगा, उसकी अगर न्यूरोलॉजिकल ग्रोथ नहीं होगी तो फिर वो काफ़ी ज़्यादा खतरा बन जाएगा बच्चे के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर बात क्या करी गई, आईसीएमआर और जो है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा बताया गया है कि इशू ऑफ कॉन्ट्रासेप्शन भी काफ़ी ज़्यादा दिखाई देता है कि भाई अभी पैंडेमिक चल रहा है तो अभी प्रेगनेंसी को अवॉइड ही करा जाए, जो भी यहाँ पे कपल्स हैं वो प्रेगनेंसी को अवॉइड ही करें और कॉन्ट्रासेप्शन का इस्तेमाल करें, ठीक है। बोला जा रहा है डायरेक्टली कॉन्ट्रासेप्शन का इस्तेमाल करें। तो कॉन्ट्रासेप्शन क्या होता है मैं आपको पहले बता देता हूँ। पहले भी हम लोगों ने अभी इसके बारे में एक आर्टिकल कवर किया था कॉन्ट्रासेप्शन के बारे में कि जो इंडिया है, इंडिया में कॉन्ट्रासेप्शन का यूज़ बहुत ज़्यादा कम है, जिसकी वजह से जो है पॉपुलेशन वो बढ़ चुकी है, ठीक है। कॉन्ट्रासेप्शन यानी कि एक deliberate use of artificial method, एक आर्टिफिशियल मेथड होता है जो कि यूज़ करा जाता है वाइल सेक्सुअल इंटरकोर्स। उसके बाद देखोगे जो major forms of artificial contraception वो कौन कौन से हैं जो कि यहाँ पर पॉपुलेशन ग्रोथ को रोक देते हैं, जैसे कि यहाँ पर हो गए कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स हो गए, और जो है यहाँ पर आप देखोगे कॉन्डम्स हो गए, शीथ हो गए, इन सब की वजह से क्या होता है पॉपुलेशन कंट्रोल कर ली जाती है। तो इन सब का इशू काफ़ी ज़्यादा देखा जाता है और बोला जा रहा है कि इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करा जाए यहाँ पे पेंडेमिक के टाइम पे, क्योंकि अभी यहाँ पर ही प्रेग्नेंट वुमेन के लिए काफ़ी ज़्यादा खतरा हो सकता है ये वायरस, तो इन सब चीज़ों का कॉन्ट्रासेप्शन का इस्तेमाल करा जाए। ओके, इस आर्टिकल में ये बोला गया। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं ये वाला। इस आर्टिकल में क्या बोला जा रहा है कि पूरा का पूरा जो इंडस्ट्रियल, हमारा इंडस्ट्रियल एरिया है पूरा का पूरा डाउन चला गया है, सारी इंडस्ट्रीज़ वगैरह ठप हो चुकी हैं due to the COVID nineteen, COVID nineteen की वजह से। तो अभी हमें ज़रूरत है कि डिमांड सपोर्टिव फिस्कल पॉलिसीज़, यानी कि डिमांड अगर बढ़ जाए, जैसे तैसे अगर डिमांड बढ़ेगी तो फिर हम लोगों को क्या होगा, सिचुएशन थोड़ी संभलती हुई दिखाई दी जाएगी। ओके, उसके बाद ये वाला आर्टिकल है, ये वाला आर्टिकल क्या हो, किस चीज़ के बारे में बात करा जा रहा है कि जो डिप्यूटी स्पीकर है उसको इलेक्ट करने की बात करी जा रही है, तो उसका अभी इलेक्शन होने वाला है डिप्यूटी स्पीकर का, तो डिप्यूटी स्पीकर चुनकर आएंगे तो उसके बारे में हम बात करेंगे बाद में। ओके, अभी यहाँ पर कुछ इतना इंपॉर्टेंट है नहीं आर्टिकल में। ओके, उसके बाद आते हैं पेज नंबर सेवन के ऊपर, that is op-ed. Op-ed page number पे एक ये वाला आर्टिकल है जो कि हमारे लिए अच्छा आर्टिकल बोला गया है, जो कि देखोगे रिड्यूसिंग इंडियाज कैंसर बर्डन, यानी कि इंडिया में कैंसर है वो काफ़ी टाइम पहले से तेज़ी से उठता हुआ आया है और आने वाले टाइम में भी उठता हुआ नज़र आने वाला है, ऐसा हमारा एक रिपोर्ट ने बोला। ओके, देखो यहाँ पे भी कौन सी रिपोर्ट आई, पहले तो एक तो Indian Council of Medical Research ये research करी गई, ठीक है, जिसको हमने अभी कवर कर लिया, आईसीएमआर क्या होता है। तो इसने एक रिपोर्ट दी, कौन सी रिपोर्ट दी, National centre for disease informatic and research, ये research करी गई जिससे पता चला गया कि जो कैंसर है वो पहले बहुत तेज़ी से उठता हुआ आ रहा है और आने वाले टाइम में भी बहुत तेज़ी से उठने वाला है। तो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, कैंसर को कंट्रोल करना पड़ेगा, अदरवाइज़ जो है ये इंडिया के लिए बहुत बुरी बीमारी हो सकती है। ओके, इंडिया देखो काफ़ी सारी चीज़ें अच्छी अच्छी कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, one third reduction in cancer related deaths by twenty thirty as a part of the sustainable development goal. India का एक S D G sustainable development goals में कितने गोल हैं आपको पता होगा, सेवनटीन गोल्स हैं। तो इंडिया का गोल है कि भाई 2030 तक जो है रिडक् रिड्यूस कर दें कैंसर को, जो ये कैंसर है उसको हम लोग रिड्यूस कर दें कैंसर की बीमारी को, जैसे कि हम बाकी स्टेप्स लेके चल रहे हैं। जैसे कि इंडिया में अगर हाइजीन की बात करी जाए, साफ़ सफाई की बात करी जाए तो काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स हैं, जैसे कि आयुष्मान भारत, स्वास्थ्य भारत, स्वच्छ भारत, पोषण अभियान, मंत्री भारतीय जनसंधान परियोजना। तो ऐसे ही हम लोगों को कोई और स्टेप्स उठाने पड़ेंगे ताकि हम लोग कैंसर से भी लड़ सकें। और तो इंडिया में काफ़ी सारे स्टेप्स अच्छे अच्छे उठाए जाते हैं। अगर हम लोग बात करें तो फिर कैंसर बढ़ता कैसे है, जैसे लोग टोबैको और ये सारी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इंडिया में जो है मिलती हैं, टोबैको स्मोकिंग वगैरह ज़्यादातर हो, होती है, जिसकी वजह से कैंसर को देखा जाता है। तो हम लोगों को उसके लिए स्टेप उठाना पड़ेगा। उसके बाद हमारी अप्रोच जो है सिंपल नहीं होनी चाहिए, यानी कि जैसे कि डायग्नोस्टिक ट्रीटमेंट इन सब चीज़ों को बढ़ाया जाए, वैक्सीन के ऊपर काम करा जाए, ये नहीं भाई कुछ हटके कुछ बड़ा सॉल्यूशन चाहिए, अदरवाइज़ जो है बुरा असर पड़ने वाला है कैंसर का भी इंडिया पर, ठीक है। तो कैंसर को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर बात बोली गई है, तो आप इसको याद रख सकते हैं। ओके, बढ़ते हैं आगे हम लोग। फिर उसके बाद पेज नंबर एट के ऊपर आते हैं। पेज नंबर एट पर हमारे लिए आ, ये आर्टिकल यहाँ पर कोई इंपॉर्टेंट है नहीं। पेज नंबर नाइन के ऊपर आते हैं। पेज नंबर नाइन पे भी कोई इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है। पेज नंबर टेन पर आपके लिए क्वेश्चन मैं बता रहा था, एक क्वेश्चन आपके लिए डीजीसीए। कल ही मैंने आपको डीजीसीए के बारे में पढ़ाया है, तो आज आप डीजीसीए के बारे में बताओगे। इसके बारे में तीन चीज़ें बतानी है आपको, फुल फॉर्म और उसके बाद यहाँ पर इसका हेडक्वार्टर और थर्ड चीज़ इसके बारे में इसका एम क्या है। ये तीन चीज़ें आप लोग सभी लोग जो है बताएंगे डीजीसीए के बारे में comment सेक्शन में, ठीक है। जो नए व्यूअर हैं प्लीज़ जाकर एक बार comment सेक्शन चेक करें, सब लोग का आंसर देखें और रिव्यू करें। ओके, तो गाइज हमने कर लिया है आज के The Hindu newspaper का एंड। तो गाइज हमने आज का Newspaper Analysis को कवर कर लिया है और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन ज़रूर दबा देना, ठीक है। और गाइज यहाँ पर आपको समझ में आए गए होंगे एडिटोरियल सारे के सारे, तो आप कर क्या सकते हैं, जाकर इन न्यूज़पेपर को डाउनलोड करें टेलीग्राम से और उसके बाद जो है नोट्स वगैरह आप बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर इस वाले से नोट्स बना सकते हैं कि जो प्रेग्नेंट वीमेन है आईसीएमआर और उसने क्या सॉल्यूशन दिया है, क्या सॉल्यूशन होना चाहिए कि जो प्रेगनेंसी है उसको रोकने के लिए अभी कुछ टाइम तक, क्योंकि पेंडेमिक की वजह से कुछ टाइम तक हम लोग जो है सॉल्यूशन क्या ले सकते हैं कॉन्ट्रासेप्शन का, तो आप यहाँ पर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आप नोट्स बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ से नोट्स कैसे बनाने में आप, मैंने आपको बता ही दिया है कि सारे के सारे जितने एग्रीमेंट्स एग्रीमेंट्स लिख लें और उसके बाद जो इंडिया का और चाइना का डिस्प्यूट सॉल्व नहीं हो रहा है वो क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि इस एग्रीमेंट्स इंप्लीमेंट नहीं हो पा रहे हैं। उसके बाद जो थर्ड एडिटोरियल है हमारा ये वाला है जो इंपॉर्टेंट है, और ये वाला एडिटोरियल तो हमारा आज का इंपॉर्टेंट है ही नहीं। उसके बाद थर्ड एडिटोरियल, इसमें आप क्या बात कर सकते हैं कि जो कैंसर स्टेज है इंडिया में वो काफ़ी ज़्यादा बुरी है और आने वाले टाइम में भी बुरी होने वाली है, ऐसा कुछ रिपोर्ट्स ने बोला है, तो उसके लिए हमें स्टेप उठाना चाहिए। तो या गाइज यहाँ पर इस तरीके से आपको जो है नोट्स को कवर करने हैं और एडिटोरियल हमने कवर कर लिया है। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से कल। आज के लिए bye bye, have a nice day.